स्वाड़ पार्टी के राष्टी अध्यक्ष ने हमारा दृष्टिकोंड सदन में प्रस्तुत किया था मैं उनकी बातों से स्वेम को संबध करते हुए उन्हें दोहराओं गिनिन केवल उनके द्वारा अंचुए पहलूंगों पर अपनी प्तिक्विया दित करने है अध्यक्ष जी 6 दिसंबर 1992 को आयोध्या में ये विवादित धांचा गिरा ये एक हकीकत है जगजाहीगा हकीकत है लेकिन क्या ये धांचा साजिश के तहित गिराया गया था क्या ये धांचा गिराने के लिए कोई शडियंत्र रचा गया था क्या कोई पूर्व योजना वनी थी इस पार रुपर शांचा है शांचा है अब नियम बताईए बिवस्ता कर नियम बताईए अब क्यों खेड़े हो गए अब एके नियम बताईए नियम बताईए कौन सा है नियम नहीं है कोई तो ववस्ता कोई नियम बताईए किस नियम के तहट ववस्ता अब तो मैंने नियम बताईए कोई नियम बताईए अब तो अब बताईए कोई वहाँ बताईए कोई इसको ववादिफ धांचा कहा जाए या इसे राम जन्म भूमी बावरी मज़िद परिशर कहा जाए नहीं तो डिस्प्यूटिट स्ट्रक्चर कहा जाएं ये सुप्रीम कोट का निर्देश है और बार बार लिवरान आयोग ने भी इसी शब्द का इस्तेमाल किया है इसलिए कृपा करके यदि मुलान सिंग जी बैट जाएं और मुझे कहने दे कि मैं अभी केवल इतना कह रही थी कि इन बातों की जांच करने के लिए आयोग का गठन किया गया था 16 दिसंबर 1992 को इस आयोग के गठन की अधिसूचना जारी की गई अधिसूचना जारी की गई और अधिसूचना में पांच काम उन्हें सौंपे गए जो बहुत साथ को उन्हें बताएं मैं पढ़ूंगी नहीं लेकिन तीन महीने का समय इस आयोग को दिया गया यह अधिसूचना की प्रती मेरे पास है कानूनी भाषा में इसे मैंडेटरी कहते हैं यहां से दम्रम जी बैचे हैं भाषा यह भी हो सकती थी दा कमिशन विल सब्मिट इस रिपोर्ट विदिन थी अगर यह कहा जाता कि तीन महीने के भीतर दी जाए तो समया वभी बढ़ाने की गुंजाईश बनी रहती है लेकिन अगर भाषा यह बन जाए not later than three months यानि किसी भी कीमत में तीन महीने से ज्यादा देर न की जाए और इसकी रिपोर्ट दे दी जाए यह मेंडेटरी होता है लेकिन तीन महीने की जगे सत्रे वर्ष लगे 48 बार कमयावधी बढ़ाई गए इंडिया ने जो बढ़ाया वो इंडिया की मजबूरी थी लेकिन अगर इस तरह से बेवज़ कोई बात में ऐसी नहीं करें अगर बेवज़ इस तरह की रोका टोकी होगी आप लोग जोड़ती जाएगे इतना सवच्छण आपके चाहूं जी समय बढ़ाने की बात नहीं करती मगर कम से कम वो समय जोड़ती जाएगे तो मुलायम सिंग जी ओवेसी जी बेवज़े खड़े हो करके लिए अभी मैंने कहा क्या है ठीक आपके रही हो के तीन महीने से ज्यादा इसकी अवदी न बढ़ाई जाएगे अधी सूचना में लिखा था अब लोग तीका किपड़ी ना करें अटालिस बार समयावदी बढ़ाई गई आज करोड़ खर्च हुए और दुर्भागे की बात यह कि आज हम वहीं खड़े हैं इस रिपोर्ट के बाद जहां छे दिसंबर 1902 को खड़े थे यह तो सबको मालूम है धाचा गिरा था लेकिन हम पहले दिन से कह रहे थे कि इसके लिए कोई शड़ियन पर नहीं रचा गया इसके लिए कोई पूर्व योजना नहीं बनी अगर सब की इसके विपरीत था तो आयोग से यह अपेक्षा थी कि वो सबूतों के साथ सचाई ज मिल सकती थी एक तो सी बी आई की टीम जो जाच कर रही थी तक ची जुटा रही थी एक वो खुफिया एजन्सियां गुप्तचर एजन्सियां राज्य और केंद्र सरकार की जिनके पास खुफिया सूचनाएं होती हैं और तीसरा वो मुस्लिम संगठान जो इसे कॉंस्पिर के बारे में लिबरान क्या कहते हैं? कोई भी तक के वो जुटा नहीं पाए हैं ये CBI के बारे में वेने निखा हैं अब intelligence agencies के बारे में लिए बेखिये हैं Given the scope of the inquiry the commission was heavily dependent upon the cooperation of the state government, the central government and private integrations अब वो जो कह रहे हैं कि उन्होंने विद्होल्ड किया उनके पास कुछ थाई नहीं तो वो देते क्या तो इंटेलिजेंस अब मैं मुस्लिम संगठनों की बात करती है मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की तरफ से यूसुफ मुचहला एक एड़ोकेट से मुस्लिम पर्सनल लॉबोर्ड की तरफ से जो लिबरान कमिशन को असिस्ट कर रहे है यूसुफ मुचहला रप्रेजेंटिंग दा मुस्लिम पर्सनल लॉबोर्ड had cross-examined some key witnesses like L.K. Advani in part. No evidence was led or information provided to the commission with respect to the conspiracy or pre-planning or the joint common enterprise by any of these councils. मुझे अच्छा लग रहा है कि हमारे यहां देश के ग्रिव मंत्री हो हैं जो एक वरिष्ट एड्वोकेट भी है. आप को कम से कम evidence को appreciate कर पाएंगे चे दम्रम जी. आप मुझे यह बताईएं कि वो तीनों चीज़ें जो यह तक्ष जुटा सकती थी, जो साक्ष ला सकती थी, जो सबूत पेश कर सकती थी. लिबरान कमिशन की रिपोर्ट कहती है, ना CBI तक्ष जुटा पाई, ना intelligence agency आम अदद कर पाई, और ना वो Muslim Personal Law Board के वकील हमारे सामने कोई सबूत पेश कर पाए कि यह कोई योजना थी, यह कोई शडियन पर था, यह कोई स्टाजिश थी. लेकिन इन तीनो के पावजूद, लिबरान रिपोर्ट किस निशकष पर पहुंचती है, वो निशकष पढ़के सुनाती है. The utilization of such huge monies is a categorical pointer to the planning and pre-planning carried out for the entire process of the movement, commencing with mobilization onwards right up in the very demolition itself. यह एसा appreciation of evidence है. कोई तक्ष नहीं, कोई साक्ष नहीं, कोई सबूत नहीं. लेकिन चुके पैसा, वो भी वो कह रहा है. कि पैसे का utilization हुआ, यह अपने आप में pointer है, कि pre-planning थी, conspiracy थी और केवल movement की नहीं, demolition तक थी. जिस समय यह report आई थी, तो मैंने प्राच्मित प्रिपणी की थी, that findings of this report are powers, ill-founded, and against the evidence placed before the commission. यानि, इस report के निशकर्ष विक्रित हैं, इस report के निशकर्ष निराधार हैं, और इस report के निशकर्ष उपलग्द स्थाविकों के विपरीत हैं. यह पहला तर्क मैंने रखा है, उस बात को पुष्ट करने के लिए, जो मेरी प्राच्मिक टिपणी थी, तब तक मैंने केवल सरसरी पढ़ी थी report, तब तक मैंने पूरी की पूरी report नहीं पढ़ी थी, लेकिन जैसे मैं पन्ना दरपन्ना पढ़ती गई हूँ, मेरी यह धरना पुष्ट होती गई है. दूसरी बात अब आपके साम में रखना चाहते हैं, अपने उसी तर्क को पुष्ट करने के लिए. अध्यक्ष जी, इस पूरे report में, उस समय की केंदर सरकार पर बहुत तल्ख तिपणिया की गई है, बहुत तल्ख तिपणिया, पहले भी और बाद में भी. मैं एक आपको तिपणि इसमें पढ़के सुनाती हूँ. यह उस समय की केंदर सरकार अपाहिज हो गई हूँ. वो सारे मसले को सुप्रेम कोर्ट को सौथ कर, हाथ पर हाथ भरे बेठी यह एक तिकपणि है। दूसरी तिकपणि जो मैं पढ़ना चाहती थी, वो पिनाकी मिश्णा जी ने पढ़ दिये, इसलिए मैं सदन का समय नहीं लेना चाहती। जिसमें उन्होंने कहा केंदर सरकार ने कोई सहयोगी ने किया। मैं पूछना चाहती हूँ. आप जिस केंदर सरकार को अपाहिज बता रहे हैं और सहयोगी बता रहे हैं। उसकेंदर सरकार के मुखिया कौन थे? स्वरगिर शी पीवी नरसिम राओ। कमिशन ने उनको तलब किया था। कमिशन के कांसल ने उनसे सवाल जवाब किये थे। पीवी नरसिम माराओ के खिलाब गवहन आई थी। और एक गवाई सदन में मौजूद बेटे हैं शी मुलाहिम सिंग्यादाओ। एफडेविट दिया था जिसमें गवाही थी। लेकिन पूरी के पूरी रिपोर्ट में एक शब्द भी प्रतिकूल तिपणी का नरसिम माराओ के खिलाफ नहीं है। एक शब्द एक जगे नाम आता है उनता वो भी धन्यवाद देने के लिए। कि मैं धन्यवाद देता हूं कि शब्द नरसिम माराओ मेरे सामने तेश हुए। बाकि एक भी टिपणी उनके खिलाफ नहीं। मगर इसके वी प्रीब श्यकल भिहारी वाजपई। जिने कभी कमिशन ने तल्ब नहीं किया। तल्ब करने की जरूवत नहीं समझी। जिनसे किसी ने सवाल जबाब नहीं किये। जिनके खिलाफ एक भी गवाई। उनके किलाफ बाइस जगे उनका नाम लिया। उनका नाम अपरादियों की सूची में डाला। दोज वार पेबल। और अपराद भी क्या मणा उनके माथे। सांप्रदाइक सौचार्द बेश में सांप्रदाइक सौचार्द बिगाड़ने का। कल राजना जी ने एट बी के नोटिस की बात की थी। तो जब सलमान कुशिद साब बोल रहे थे। मैं केवल कानून की धारा की बात नहीं कर रही सलमान खुर्शिद साब। मैं देश के law of the land की बात कर रही हूं। इस देश के सुप्रीम कोट के निरड़े की बात कर रही हूं। सेक्शन एट बी तो सपष्ट है ही। कि आप जरूर दर जरूर अगर किसी के खिलाफ टिपणी करना चाहते हैं तो एट बी का नोटिस दीजिए। लेकिन इस देश में सुप्रीम कोट का एक जज्ज्मिंट भी आया है। भागल पुर कमिशन के दंगों में। जब कमिशन की रिपोर्ट आई तो आदर्णी अडवानी जी का नाम बिना उनको एट बी का नोटिस दिए दे दिया गया। अडवानी जी उस नाम को शामिल करने के खिलाफ हाई कोट में गए। उन्होंने एक याचिका दायर की। उन्हें वहाँ से राहत मिली उनकी याचिका मन्जूर हो गई। लेकिन स्टेट अफ बिहार उस याचिका के खिलाफ सुप्रीम कोट में आया। ये सुप्रीम कोट का जज्जमेंट पढ़कर सुनाना चाहती है। इट इस दाथ इंकंबेंट अपॉन दी कमिशन ज़रा ध्यान से सुनेंगे आप बहुत अच्छे से जज्जमेंट को अप्रिशेट कर सकते हैं। इट इस दाथ इंकंबेंट अपॉन दी कमिशन तो गिवन अपॉनिट इस पर्संट बिफोर अनी कमेंट इस मेड और उपीनियन इस एक्स्पेस्ट और मैं यहां एक बात और बता दूँ अध्यक्ष जी एक एट बी का नोटिस नहीं दिया गया केवल इतना ही नहीं है। एट बी का नोटिस देने की दरख्वास एक व्यक्ती ने कमिशन को दी थी। असलम भूरे नाम है उसका। उसने कहा था लिवरान कमिशन से। क्या पतल भिहार इवाजपे को भी तलब करिये। ओपी शर्मा वकील के तौर पर पेश हुए थे। जस्टिस लिवरान ने वो एप्रिकेशन सुनी थी। और अठारे पेज का एक ओरडर। अठारे पेज का एक ओरडर उन्होंने सुनाया था जिसमें लिखा सा उन्होंने।